नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग Class-11th का Exercise-23 का Question no.6 से करने जा रहे हैं। पिछले वीडियो में दोस्तों हम Question no.5 तो देख लेते थे, यदि आप लोग नहीं देखे हो तो आप लोग से रिक्वेस्ट है कि पहले इस वीडियो को जाकर देखिए, तभी एक्सरसाइज आप लोगों को अच्छा से समझ में आएगा। इसमें कह रहा है दोस्तों हम लोग को देखिए ये इलिप्स का इक्वेशन दिया गया है, इसको कह रहा है हम लोगों को major axis, minor axis, coordinate of vertices, coordinate of foci, eccentricity, length of latus rectum, ये सब कह रहा है इसको फाइंड करने के लिए। तो दोस्तों देखिए ये हम लोग को स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं दिया गया था। सबसे पहले इसको हम लोग क्या करेंगे, स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे। दोस्तों स्टैंडर्ड फॉर्म का मतलब क्या हो गया कि या तो हम लोगों को एक्स स्क्वायर अपॉन में a square plus y square upon में b square equal to one होना चाहिए, या एक्स स्क्वायर अपॉन में b square plus y square upon a square equal to one. दोस्तों देखिए राइट साइड में वन होना चाहिए, राइट साइड में वन होना चाहिए। देखिए यहाँ राइट साइड में वन तो ऑलरेडी है, लेकिन देखिए यहाँ एक्स स्क्वायर के नीचे में कोई नंबर होना चाहिए, यहाँ देखिए वाई स्क्वायर के नीचे में भी कोई नंबर होना चाहिए। तो इसको हम लोग क्या करेंगे, पहले ये फोर को हम लोग क्या करेंगे, नीचे शिफ्ट कर देंगे। यहाँ पे देखिए एक्स स्क्वायर के बाई में तो कोई नंबर नहीं है, यहाँ पे वाई स्क्वायर के नीचे में कोई नंबर नहीं है। देखिए क्या इक्वेशन को हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, बताइए, ये एक्स स्क्वायर अपॉन में इसको वन अपॉन फोर लिख सकते हैं। नेक्स्ट स्टेप यदि करेंगे, देखिए फ्रैक्शन में है, अगला स्टेप में क्या हो जाएगा, रेसिप्रोकल हो जाएगा, ये चला जाएगा ऊपर चला जाएगा, प्लस ये हो जाएगा वाई स्क्वायर अपॉन में वन अपॉन नाइन लिख सकते हैं इक्वल टू वन। इतना तो हम लोग लिख सकते हैं, इस इक्वेशन को हम लोग इतना लिख सकते हैं, क्यों, क्योंकि ये फ्रैक्शन में तो चला जाएगा ऊपर चला जाएगा, ये भी ऊपर चला जाएगा, तो फाइनली यही चीज़ रह जाएगा। अब आगे देखिए यहाँ पे ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर अपॉन में ये वन अपॉन टू का होल स्क्वायर प्लस ये वाई स्क्वायर अपॉन में वन अपॉन थ्री का होल स्क्वायर इक्वल टू वन। ये इक्वेशन वन हो गया। अब दोस्तों देखिए ये वन अपॉन टू में और वन अपॉन थ्री में कौन बड़ा है बताइए। देखिए ये बड़ा है, क्यों, क्योंकि वन अपॉन वन में तो टू से डिवाइड करेंगे तो हो जाएगा जीरो पॉइंट फाइव हो जाएगा, और वन में थ्री से डिवाइड करेंगे तो हो जाएगा जीरो पॉइंट थ्री हो जाएगा। ओके, तो देखिए तो जीरो पॉइंट थ्री इसका समथिंग आएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे तो बड़ा है हम लोगों को ये वाला बड़ा है, तो ये जो बड़ा है ये हो जाएगा ए हो जाएगा, और ये छोटा वाला क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। ऐसे भी समझ सकते हैं वन को टू पार्ट्स में बांटना है और यहाँ पे वन को थ्री पार्ट्स में बांटना है, बड़ा क्या हो जाएगा ये मिलेगा। तो जो बड़ा होता है वो क्या होता है, ए होता है, ठीक है। अब देखिए एक्स स्क्वायर के ये किसका फॉर्मेट आ गया, देखिए एक्स स्क्वायर अपॉन में a square plus y square upon में b square equal to one. Okay, तो लिखेंगे this equation, this equation is in the, is in the form of एक्स स्क्वायर अपॉन में A square plus Y square upon में B square equal to one, ये इक्वेशन टू। हम यहाँ आप लिखेंगे ऑन कंपेयरिंग, ठीक है, on comparing equation one and two we get, ठीक है, यहाँ पे कि on comparing, on comparing equation one and two we get, तो देखिए क्या हो जाएगा। तो देखिए ये ए स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा वन अपॉन टू का होल स्क्वायर, तो हो जाएगा A square equal to one upon two का होल स्क्वायर, ये स्क्वायर से स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, ये ए इक्वल टू हो जाएगा one upon two. Okay, and देखिए बी स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा वन अपॉन थ्री का स्क्वायर, सेकेंड वाले को सेकेंड वाले के साथ कंपेयर कीजिए तो बी स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा वन अपॉन थ्री का होल स्क्वायर, ये टू से टू यहाँ पे कैंसिल, तो यहाँ से दोस्तों बी का वैल्यू आ जाएगा वन अपॉन थ्री। ओके, अब देखिए हम लोग को ए और बी हम लोग को पता चल गया, तो यहाँ से हम लोग सी निकाल सकते हैं। तो लिखेंगे we know that, we know that A square equal to होता है B square plus C square. आगे देखिए ए स्क्वायर यानी कि वन अपॉन टू का whole square equal to B square यानी कि वन अपॉन थ्री का whole square plus C square. आगे देखिए तो वन अपॉन टू का square one upon four equal to ये हो जाएगा one upon nine plus C square. ये one upon four plus one upon nine को लेफ्ट में लाए तो माइनस वन अपॉन नाइन हो जाएगा इक्वल टू सी स्क्वायर। आगे देखिए अब इसका एलसीएम ले लीजिए, फोर और नाइन का एलसीएम हो जाएगा थर्टी सिक्स हो जाएगा, तो फोर नाइन या थर्टी सिक्स हो जाएगा, नाइन माइनस नाइन फोर जा थर्टी सिक्स हो जाएगा four equal to C square. तो सी स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा फाइव अपॉन में थर्टी सिक्स। ओके, तो देखिए दोस्तों यहाँ से सी का वैल्यू निकालेंगे, सी इक्वल टू हो जाएगा रूट अंडर फाइव अपॉन में थर्टी सिक्स। इसको ऐसे भी लिख सकते हैं रूट अंडर फाइव अपॉन में रूट अंडर थर्टी सिक्स, अलग अलग कर दिए। सी इक्वल टू हो जाएगा रूट अंडर फाइव अपॉन में सिक्स। ओके दोस्तों यहाँ ध्यान भी सक-, दे सकते हैं कि रूट से बाहर निकालेंगे तो ये हो जाएगा प्लस माइनस दोनों होगा, लेकिन हम लोग को पॉजिटिव वैल्यू निकालना है क्योंकि सी जो होता है, सो देखिए सी जो होता है यहाँ पे, यहाँ से फोकस का क्या होता है, डिस्टेंस होता है, तो डिस्टेंस कभी निगेटिव नहीं होता, तो सी का वैल्यू ये आ गया। अब देखिए हम लोग को पहला फाइंड करना है यहाँ पे length of latus rectum, sorry length, length of major axis, length of major axis, length of major axis क्या होता है टू ए, तो जाएगा टू इंटू ए का वैल्यू है ये वन अपॉन टू, ये कैंसिल हो जाएगा तो ये हो जाएगा वन यूनिट्स।
मेजर एक्सिस का वैल्यू कितना हो गया, वन आ गया। ओके, अब देखिए, अब लिखेंगे length of, length of minor axis, length of minor axis कितना हो जाएगा, टू बी, तो जाएगा टू इंटू बी का वैल्यू वन अपॉन थ्री, तो हो जाएगा हम लोग को two upon three units. Okay, इसका सेकंड पार्ट देखिए, सेकंड पार्ट में हम लोग निकालना है coordinate of vertices, coordinate of vertices. तो देखिए कोऑर्डिनेट्स ऑफ वर्टिसेज क्या होता है कि मेजर एक्सिस का जो एंड पॉइंट होता है, देखिए ये हम लोग क्या था, हॉरिजॉन्टल एलिप्स था, क्योंकि ए स्क्वायर, देखिए यहाँ पे x square upon a square plus y square upon b square equal to one था, ये इक्वेशन हम लोगों को मिला था। ये क्या हॉरिजॉन्टल एलिप्स है। तो वर्टिसेज क्या होता है, मेजर, मेजर एक्सिस का जो होता है एंड पॉइंट होता है वही इसका वर्टिसेज होता है। मेजर एक्सिस, मेजर एक्सिस का वर्टिसेज यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस ए है, तो हो जाएगा ए कॉमा जीरो और ये हो जाएगा minus a comma zero. Zero इसलिए क्योंकि ये एक्स मेजर एक्सिस जो है एक्स एक्सिस पे है। ओके, तो यहाँ कोऑर्डिनेट ऑफ वर्टिसेज क्या हो जाएगा, a comma zero and minus a comma zero. देखिए यहाँ पे ए, ए का वैल्यू है कितना, ए का वैल्यू है one upon two comma zero और ये हो जाएगा minus one upon two comma zero. ये इसका हो जाएगा हम लोगों को मेजर एक्सिस का वर्टिसेज हो जाएगा। ओके, इसको आप लोग चाहिएगा तो यहाँ पे डायग्राम में यहाँ पे ए और यहाँ पे बी भी रिलेट कर सकते हैं। ठीक है, तो मान लीजिए यदि ए और बी रिलेट किए रहेंगे, इसका ये ए हो गया और ये क्या हो जाएगा, बी का कोऑर्डिनेट हो जाएगा। ओके, अब देखिए थर्ड हम, हम लोगों को निकालना है यहाँ पे कोऑर्डिनेट ऑफ फोकाई, थर्ड में कोऑर्डिनेट, कोऑर्डिनेट ऑफ फोकाई, तो क्या हो जाएगा बताइए, कोऑर्डिनेट ऑफ फोकाई को हम लोग क्या लिखेंगे, सी कॉमा जीरो और ये हो जाएगा माइनस सी कॉमा जीरो। तो देखिए सी का वैल्यू कितना आया है, सी का वैल्यू आया है हम लोगों को रूट अंडर फाइव अपॉन में six, root under five upon six comma zero और ये हो जाएगा root under minus five upon में सिक्स कॉमा जीरो। ये कोऑर्डिनेट ऑफ फोकाई हो गया। अब आगे देखिए यहाँ पे हम लोग निकालना फोर्थ निकालना इसेंट्रिसिटी। इसेंट्रिसिटी को ई से इंडिकेट करते हैं, ई इक्वल टू होता है सी अपॉन में सी का वैल्यू है रूट अंडर फाइव अपॉन में सिक्स और ए इसके नीचे में क्या हो जाएगा वन अपॉन टू हो जाएगा। देखिए root under five upon six into ये टू चला जाएगा ऊपर और वन आ जाएगा नीचे, तो इसको कैंसिल कीजिए, टू वन जा टू थ्री जा। तो देखिए इसेंट्रिसिटी का वैल्यू आ जाएगा रूट अंडर फाइव अपॉन में थ्री आ गया, ये ई का वैल्यू हो गया। अब लास्ट देखिए, लास्ट हम लोग निकालना है क्या, लास्ट, लास्ट हम लोग निकालना लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम। देखिए नेक्स्ट पेज में देखिए नेक्स्ट हम लोगों को निकालना है लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम। इसका फॉर्मूला होता है टू बी स्क्वायर अपॉन में, देखिए हो जाएगा टू इंटू बी, बी का वैल्यू कितना है वन अपॉन थ्री का होल स्क्वायर अपॉन में ए यानी कि वन अपॉन टू। आगे देखिए हो जाएगा टू इंटू ये वन अपॉन नाइन अपॉन में one upon two. Next step में हो जाएगा टू अपॉन नाइन इंटू ये टू चला जाएगा ऊपर और वन आ जाएगा नीचे, तो लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम हो जाएगा फोर अपॉन में नाइन यूनिट्स। ये दोस्तों इसका फाइनल आंसर हो गया। I hope दोस्तों Question no.6 भी आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब इसका नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Question no.7। देखिए Question no.7 हम लोग दिया गया एक्स स्क्वायर अपॉन में four plus Y square upon में twenty five equal to one. अब दोस्तों देखिए यहाँ पे एक्स स्क्वायर के नीचे में यहाँ पे छोटा वाला नंबर है, वाई स्क्वायर के नीचे में यहाँ बड़ा नंबर है। देखिए वाई स्क्वायर के नीचे में जब कभी भी बड़ा नंबर मिलेगा, देखिए यहाँ पे वाई स्क्वायर के नीचे में बड़ा नंबर मिलेगा तो हम लोगों को क्या हो जाएगा, वर्टिकल इलिप्स हो जाएगा। ओके, तो देखिए इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं कि एक्स स्क्वायर अपॉन में ये टू का स्क्वायर प्लस ये वाई स्क्वायर अपॉन में फाइव का स्क्वायर इक्वल टू वन। अब दोस्तों देखिए जो बड़ा नंबर होता है वो ए होता है। तो देखिए ये बड़ा क्या है, ए है बड़ा। देखिए टू और फाइव में बड़ा क्या है, फाइव है, तो ये ए हो जाएगा और ये हो जाएगा बी। तो देखिए इसको हम लोग इक्वेशन वन लेट कर लिए। अब देखिए यहाँ पे कौन सा इक्वेशन बनेगा, लिखिए एक्स स्क्वायर अपॉन में B square plus Y square upon में ए स्क्वायर इक्वल टू वन। देखिए यहाँ पे एक्स स्क्वायर अपॉन में B square plus Y square upon में स्क्वायर इक्वल टू वन। देखिए this equation, this equation is in the form of, form of X square upon में B square plus Y square upon में A square equal to one. ये इक्वेशन टू हो गया। अब दोस्तों देखिए ये क्या है, वर्टिकल इलिप्स है। इसका चाहिएगा तो यहाँ पे डायग्राम भी बना लीजिए यहाँ पे समझने के लिए। तो ये लंबा वाला लाइन जो होता है वो होता है मेजर एक्सिस होता है और ये हो जाए माइनर एक्सिस। तो ये एक्स एक्सिस है और ये है वाई एक्सिस है। ओके, ये हो गया मेजर एक्सिस। इसके बारे में दोस्तों लोग बता दिए थे पहला वीडियो में, यदि आप लोग नहीं देखे हो तो उसको थोड़ा देख लीजिएगा तब अच्छा से और समझ में आएगा। ये हो जाएगा माइनर एक्सिस। ये मान लीजिए पॉइंट है ये ए और ये है बी। ओके, अब देखिए यहाँ पे लिखेंगे on comparing, on comparing equation one and two we get. तो देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ से कंपेयरिंग करेंगे, देखिए तो बी स्क्वायर इक्वल टू क्या हो जाएगा, टू का स्क्वायर हो जाएगा। देखिए कंपेयर करेंगे तो बी स्क्वायर इक्वल टू टू का स्क्वायर, देखिए बी स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा टू का स्क्वायर, ये टू से टू यहाँ पे कैंसिल, तो बी इक्वल टू हो जाएगा two. And देखिए यहाँ पे ए स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा फाइव का स्क्वायर, टू से टू कैंसिल, तो यहाँ से ए इक्वल टू हो जाएगा फाइव। ओके, अब देखिए यहाँ पे अब लिखेंगे we know that, we know that A square equal to क्या होता है, B square plus C square होता है। तो यहाँ फिर रखिए ए स्क्वायर यानी कि फाइव का square equal to B square यानी कि टू का स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर। आगे देखिए ये जगह twenty five equal to four plus C square, twenty five minus four equal to हो जाएगा सी स्क्वायर प्लस फोर को लेफ्ट में लाए हैं तो सी स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा twenty one, therefore C equal to हो जाएगा root under twenty one. C का वैल्यू कितना मिल गया हम लोग को, रूट अंडर ट्वेंटी वन मिल गया। ओके, अब देखिए दोस्तों यहाँ पे हम लोग को निकालना है इसमें लेंथ ऑफ मेजर एक्सिस। देखिए यहाँ पे पहला लिखेंगे length of, length of major axis. देखिए लेंथ ऑफ मेजर एक्सिस का फॉर्मूला होता है टू ए, हमेशा टू इंटू ए का वैल्यू है फाइव, ये हो जाएगा हम लोग को टेन यूनिट्स। ओके, अब देखिए length of minor axis, length of minor axis इसका फॉर्मूला क्या होता है टू बी, याद रखिएगा टू इंटू बी का वैल्यू कितना है टू, ये हो जाएगा हम लोग को फोर यूनिट्स। ओके, अब इसका सेकेंड देखिए, सेकेंड में हम, हम लोग को निकालना है कोऑर्डिनेट ऑफ वर्टिसेज। देखिए यहाँ पे coordinate of vertices, coordinate of vertices, देखिए कोऑर्डिनेट ऑफ वर्टिसेज क्या होता है, माइनर एक्सिस का एंड पॉइंट। अब दोस्तों देखिए यहाँ पे समझिए थोड़ा, ये माइनर एक्सिस है हम लोग को, ये है सॉरी मे, सॉरी मेजर एक्सिस का एंड पॉइंट। तो देखिए मेजर एक्सिस क्या है, ये है, और ये क्या है वाई एक्सिस है, और यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस क्या होता है, ए होता है, और यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस क्या होता है, ए होता है। तो देखिए वर्टिसेज ऑफ मेजर एक्सिस का मतलब हो गया ये पॉइंट और ये पॉइंट, ये वाई एक्सिस है, इसीलिए क्या हो जाएगा एक्स कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा। तो जीरो कॉमा क्या हो जाएगा, ये नीचे वाला है तो यहाँ पे माइनस ए हो जाएगा, और ये ऊपर वाला है तो जीरो कॉमा क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। ओके, याद रखिएगा कि वर्टिकल इलिप्स में क्या हो जाएगा, मेजर एक्सिस क्या हो जाएगा, मेजर, मेजर एक्सिस का वर्टिसेज क्या हो जाएगा जीरो कॉमा ए, और यहाँ पे जीरो कॉमा माइनस ए, क्योंकि ये मेजर एक्सिस किस पे है, वाई एक्सिस पे है। ओके, इसीलिए एक्स कोऑर्डिनेट क्या होगा, जीरो होगा। यहाँ पे क्या हो जाएगा जीरो कॉमा ए और यहाँ पे zero comma minus A. Okay, तो देखिए यहाँ पे तो यहाँ पे देखिए ये ऊपर में देखिए ऊपर वाला पॉजिटिव है तो ए को पॉजिटिव यहाँ पे लिखिए, ए पॉजिटिव, और यहाँ पे बी को निगेटिव लिखिए, उसे कोई दिक्कत नहीं है, आगे पीछे अल्फ़ाबेट में कोई दिक्कत नहीं है। इसको भी आप ए ले सकते हैं, इसको भी बी ले सकते हैं, उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है। तो देखिए ए का कोऑर्डिनेट हो जाएगा जीरो कॉमा ए और बी का हो जाएगा जीरो कॉमा माइनस ए, तो हो जाएगा जीरो कॉमा ए, ए का वैल्यू कितना है, देखिए ए का वैल्यू हम लोग को फाइव आया है, तो ये हो जाएगा हम लोग को, देखिए यहाँ पे, तो जैसे मान लीजिए यदि हम लोग यहाँ पे बी लेट किए हैं तो ये जीरो कॉमा माइनस है, ये इसको आप लोग अपने हिसाब से इसको लेट कर सकते हो, उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। आप यदि इसको ए लेट कीजिएगा तो जीरो कॉमा माइनस ए का वैल्यू हो जाएगा, इसको हम ए लेट किए हैं और ये इसको बी लेट किए हैं, ठीक है। तो जीरो कॉमा ए ये हो जाएगा जीरो कॉमा ए, ए का वैल्यू है फाइव और ये हो जाएगा zero comma minus five, okay. Book में यहाँ पे ए इसका, ए इसका दिया गया है और बी इसका दिया, उससे कोई दिक्कत नहीं, आपका आंसर ये भी हो सकता है, सिर्फ अल्फ़ाबेट चेंज होगा, ठीक है, बात बाकी यही है। अब देखिए थर्ड में, थर्ड में हम, हम लोगों को निकालना है coordinate of foci, coordinate of foci. अब देखिए फोकस जो होता है ना, देखिए फोकस जो होता है सो मेजर एक्सिस पे होता है। देखिए मेजर एक्सिस फोकस एफ वन यहाँ पे होगा और एफ टू यहाँ पे होगा, एफ वन और एफ टू ये वाई एक्सिस पे है, मेजर एक्सिस किस पे है, वाई एक्सिस पे है, इसीलिए इसका एक्स कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, तो हो जाएगा जीरो कॉमा सी और ये हो जाएगा zero comma minus C, okay. तो जीरो कॉमा सी, सी का वैल्यू कितना, रूट अंडर ट्वेंटी वन, और ये हो जाएगा जीरो कॉमा माइनस सी यानी कि minus root under twenty one, okay. आगे देखिए अब हम लोग निकालना है यहाँ पे इसेंट्रिसिटी, फोर्थ नंबर में eccentricity, eccentricity E equal to क्या होता है, सी अपॉन में ए होता है। तो सी, सी का वैल्यू कितना, root under twenty one upon में ए, ए का वैल्यू कितना है फाइव। अब लास्ट निकालना है हम लोगों को length of latus rectum, length of latus rectum क्या होता है, टू बी स्क्वायर अपॉन में ए, टू इंटू बी का स्क्वायर, तो बी कितना है टू, तो हो जाएगा टू का स्क्वायर अपॉन में ए, ए का वैल्यू कितना फाइव, तो देखिए ये हो जाएगा टू इंटू फोर अपॉन में फाइव, तो हो जाएगा एट अपॉन में फाइव, लेंथ है इसीलिए यहाँ पे यूनिट्स होगा। तो ये दोस्तों इसका आंसर है। थोड़ा ध्यान रखना है दोस्तों कि वर्टिकल एलिप्स में क्या हो जाएगा, यहाँ पे क्या होता है वाई एक्सिस पे, इसीलिए एक्स कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा जीरो होगा, ये ध्यान रखना है, ओके। तो आई होप दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेवन भी आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब इसका नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Question no.8।
देखिए क्वेश्चन नंबर एट हम लोग दिया गया एक्स स्क्वायर अपॉन में nine plus y square upon में सिक्सटीन इक्वल टू वन। दोस्तों देखिए इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, ये एक्स स्क्वायर अपॉन में थ्री का square plus y square upon में फोर का स्क्वायर इक्वल टू वन। इसको इक्वेशन वन लेट कर लिए। अब देखिए थ्री में फोर में बड़ा कौन सा है, फोर, तो ये हो जाएगा ए और ये हो जाएगा बी। और लिखें this equation is in the form of x square upon में देखिए ये बी का स्क्वायर प्लस ये वाई स्क्वायर अपॉन में a square equal to one, ये इक्वेशन टू। अब दोस्तों देखिए ये इक्वेशन एक्स स्क्वायर अपॉन में b square plus y square upon में a square equal to one किसका है, वर्टिकल इलिप्स का। देखिए x square upon b square plus y square upon a square equal to one, तो हो जाएगा वर्टिकल इलिप्स हो जाएगा, ठीक है। इसका चाहिएगा तो डायग्राम यहाँ पे बना लीजिए इसका, ये इसका मेजर एक्सिस और ये इसका माइनर एक्सिस हो जाएगा। ओके, अब देखिए इसको हम लोग कंपेयर करेंगे, लेकिन on comparing, on comparing equation one and two, तो देखिए क्या हो जाएगा। देखिए बी स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा थ्री का square, b square equal to three का स्क्वायर, ये टू से टू यहाँ पे कैंसिल, तो बी का वैल्यू हो गया three. Okay, and a square equal to, and में ए स्क्वायर इक्वल टू फोर का स्क्वायर, स्क्वायर से स्क्वायर कैंसिल, तो ए इक्वल टू हो जाएगा फोर। ओके, ए बी का वैल्यू पता चल गया। अब यहाँ पर लिखेंगे we know that, we know that a square equal to हो जाएगा b square plus c square. Okay, आगे देखिए तो ए स्क्वायर यानी कि फोर का square equal to b square यानी कि थ्री का स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर। आगे देखिए फोर का square sixteen equal to three का square nine plus c square. Next step में देखिए सिक्सटीन प्लस नाइन को लेफ्ट में लाइए, minus nine equal to c square, ये सी स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा seven, therefore c equal to हो जाएगा रूट अंडर सेवन। ओके, अब देखिए ए बी सी का वैल्यू हम लोग को पता चल गया, अब हम लोग को सारा वैल्यू यहाँ से हम लोग फाइंड कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर लिखना है लेंथ ऑफ, पहला पहला निकालना length of major axis, length of major axis क्या हो जाएगा टू ए, यानी कि टू इंटू ए का वैल्यू है फोर, ये एट यूनिट हो जाएगा। ओके, अब length of minor axis, length of minor axis ये हो जाएगा टू बी, यानी कि टू इंटू बी का वैल्यू है फोर, सॉरी दोस्तों बी का वैल्यू है थ्री, यानी कि सिक्स यूनिट्स। देखिए बी का वैल्यू कितना है, बी का वैल्यू है हम लोग को थ्री आया है, ठीक है। अब इसका सेकंड देखिए, सेकंड हम लोग निकालना है coordinate of vertices, coordinate ऑफ वर्टिसेज। तो देखिए ये वर्टिकल एलिप्स क्या होता है, इसका मेजर एक्सिस कहाँ होता है, वाई एक्सिस पे होता है। ये मेजर एक्सिस है, यह वाई एक्सिस है। इसका कोऑर्डिनेट ऑफ वर्टिसेज क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा जीरो कॉमा ए हो जाएगा और ये हो जाएगा जीरो कॉमा माइनस ए हो जाएगा। वैल्यू पुट कर दीजिए जीरो, क्योंकि देखिए जीरो इसलिए एक्स एक्सिस एक्स कोऑर्डिनेट इसलिए, इसलिए जीरो क्योंकि ये वाई एक्सिस पे लाई करता है। वाई एक्सिस पे क्या होता है, X coordinate zero, zero comma A, A का वैल्यू है फोर और ये हो जाएगा जीरो कॉमा माइनस फोर। तो ये इसका हो जाएगा कोऑर्डिनेट ऑफ वर्टिसेज हो जाएगा। ओके, आगे देखिए नेक्स्ट हम, हम लोग को निकालना है कोऑर्डिनेट ऑफ फोकाई। थर्ड में कोऑर्डिनेट ऑफ फोकाई, देखिए कोऑर्डिनेट ऑफ फोकाई क्या होता है, देखिए वाई, वाई एक्सिस पे देखिए जिस पे फो-, जिस पे मेजर एक्सिस होता है, जिस एक्सिस पे मेजर एक्सिस रहता है उसी पे क्या होता है, फोकस होता है। यहाँ पे ये एफ वन और ये एफ टू। ओके, तो एफ वन ठीक है जीरो कॉमा सी और एफ टू हो जाएगा जीरो कॉमा माइनस सी। तो हो जाएगा जीरो कॉमा सी, सी का वैल्यू है रूट अंडर सेवन और ये हो जाएगा zero comma minus root under seven. Okay, तो ये हो जाएगा फोकाई का कोऑर्डिनेट हो जाएगा। ओके, अब आगे देखिए फोर्थ निकालना है हम लोग को, इसेंट्रिसिटी निकालना है। इसेंट्रिसिटी को ई से इंडिकेट करते हैं तो ई इक्वल टू होता है सी अपॉन में ए। तो सी, सी का value root under seven upon में ए, ए का वैल्यू है हम लोगों को फोर। ये हम लोगों को निकल गया, इसेंट्रिसिटी निकल गया। और फाइव देखिए हम लोग निकालना length of, length of latus rectum, length of latus rectum, इसका फॉर्मूला होता है टू बी स्क्वायर अपॉन में ए। तो हो जाएगा हम लोग को टू इंटू बी का स्क्वायर यानी कि थ्री का स्क्वायर अपॉन में ए यानी कि फोर। इसको कैंसिल कीजिए टू से, ये हो जाएगा थ्री का स्क्वायर नाइन अपॉन में टू। या तो इसको पॉइंट में ले आइए, नहीं तो इसको मिक्स्ड फ्रैक्शन में लाएंगे तो हो जाएगा four whole one upon two और ये हो जाएगा यूनिट्स। तो ये दोस्तों इसका आंसर हो गया। I hope दोस्तों ये सारा क्वेश्चन आप लोगों को समझ में आ गया होगा। कहीं भी डाउट हो तो कमेंट जरिए पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे, मेरे पढ़ाने का तरीका दोस्तों आप लोगों को पसंद आए तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।